दोस्तों, मैं हूँ Billy Singh. मेरा आम्रपाली किस्म का आम का बाग लगा हुआ है। चार साल हो चुके हैं बाग को और ढाई सौ पेड़ लगा रखे हैं मैंने आम के अपने एक एकड़ के एरिए में। आम्रपाली नस्ल जो है 225 पेड़ के लगभग लगा रखे हैं मैंने और दूसरी किस्म है मलिका। तो दोनों ही लेट वैरायटी हैं, दोनों ही हाई डेंसिटी के लिए प्रॉपर मानी जाती हैं। और जुलाई के महीने में मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि फल का साइज़ कितना रहता है, कितने आम टिके होते हैं आम के ऊपर। ऐसे दिखते हैं आम के पौधे चौथे साल में जब फल लगा हो। जुलाई महीने का फर्स्ट वीक चल रहा है तो इस सिचुएशन में होता है बाग। इस समय हरा भरा है, तीन चार दिन पहले बारिश हुई है, कल भी हल्की सी बारिश हुई है, लेकिन इस बार जून का महीना बहुत गर्म रहा है। तो ये जो घास देख रहे हैं, ये मैंने अपने आप छोड़ा हुआ है, नेचुरल छोड़ दिया मैंने बाग को। इस साल मैंने कोई भी स्प्रे नहीं लगाई इसमें। मैं यूज़ली स्प्रे तो मैं वैसे भी अवॉइड करता हूँ। मैं एन पी के उन्नीस उन्नीस की स्प्रे किया करता था, जो फॉलियर स्प्रे होती है, वो भी नहीं लगाई मैंने इस बार, बिल्कुल नेचुरल छोड़ा हुआ है। फर्स्ट वीक में ही अच्छी बारिश आ गई है तो उससे घास में जो है जान पड़ गई है। तो घास मैंने नेचुरली इसको ग्रो होने दिया है। इसका बेनिफिट ये है कि जैसे जून में बहुत भयंकर गर्मी पड़ी है इस बार, 50 डिग्री के लगभग पास पहुंचा हुआ था टेम्परेचर, तो मिट्टी को जो कवर देता है ये घास जो है, तो आप पानी लगाते हैं जब सिंचाई करते हैं अपने बाग में, तो ये जो घास है ना सनरेज को नीचे तक नहीं जाने देता, तो उससे नमी बनी रहती है, जिससे पौधों की हेल्थ जो है वो बनी रहती है। तो ये पर्पस भी है घास रखने का। वैसे मैंने कोई खरपतवार नहीं इसमें छोड़ा हुआ है, मैनुअल पिक कर कर के चार साल में वो खरपतवार ख़त्म कर दिया। ये जो घास हुआ है इसका नुकसान कोई नहीं है। आगे मैं अगले महीने इसमें कटर लगा के इसकी मल्चिंग हो जाएगी पूरी एकड़ में, और ये जब सूख जाएगा तो मिट्टी में मिक्स होके खाद ही बनेगा। जुलाई के फर्स्ट वीक में आम्रपाली का जो साइज़ होता है ये देखें, मेरी हथेली के बीच में फिट हो रहा है, काफ़ी अच्छा साइज़ है ये। तकरीबन ये होगा इस टाइम डेढ़ सौ और दो सौ ग्राम के बीच में। ये वाला तो और भी साइज़ में बड़ा है। तो जुलाई फर्स्ट वीक में आपको आइडिया मिल जाएगा। अभी हथेली में ऐसे मेरी लगभग छः फुट के करीब हाइट है, तो हाथ भी अच्छा लंबा है, तो इसकी साइज़ जो है आपको आइडिया मिल जाएगा अभी जुलाई में कैसा होता है।
ये अब दूसरे पेड़ का आम है, ये भी आम्रपाली वैरायटी है। तो हर टहनी पे आपको अलग अलग साइज़ के मिलेंगे, एक जैसा साइज़ नहीं होता, ये तो नेचुरली सबको पता है। मेरे पीछे जो है ये मलिका वैरायटी है आम की, तो इसको मैंने बैगिंग की हुई है। बैगिंग के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, वो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि बैगिंग क्यों करते हैं। थैली हटाकर मलिका का साइज़ भी आपको दिखाता हूँ। मलिका का साइज़ जंबो साइज़ होता है, जब ये पकने पर आता है तो आधा किलोग्राम से शुरू हो जाता है और 600 ग्राम तक चला जाता है। कहीं तो 700 ग्राम तक भी गए हुए हैं, 800-900 ग्राम तक के भी निकलते हैं, लेकिन वो सारे नहीं निकलते, पर आधा किलो का तो निकलता ही निकलता है एवरेज। बहुत बड़ा साइज़ होता है इसका। बैग लगाना बड़ा ज़रूरी है पेस्ट अटैक से बचाने के लिए। नेचुरल खेती करता हूँ मैं, इसीलिए बैगिंग की हुई है। तो ये था जुलाई के महीने का फर्स्ट वीक में जो आम्रपाली या मलिका वैरायटी है, उन आमों का साइज़ का जो आइडिया मैंने दिखाना था इस वीडियो में वो दिखाया है। हरा भरा हो रखा है पूरा बाग, बादल मंडरा रहे हैं, कभी आ जाती है बारिश, कभी रुक जाती है, कभी धूप निकल आती है, तो हर टाइप का मौसम हो रखा है। तो जुलाई में तो ऐसे ही चलता है। तो बागवानी करने वाले भाइयों के लिए ये थोड़ा सा मैं आइडिया देना चाहता था अभी इस सीज़न में, इस जुलाई फर्स्ट वीक में क्या साइज़ होता है पौधों का और बाग का हाल क्या होता है। ज़्यादा कुछ नहीं करना होता जुलाई में, बस आपने फलदार जितने भी पौधे हैं उनके ऊपर जो भी फल लगा हुआ है, तो मेरे पास मेजोरिटी आम की फसल लगी हुई है, तो आपने फलों को ज़रूर एवरीडे चेक करना है भी कोई प्रॉब्लम तो नहीं आई इनमें। तो वैसे प्रॉब्लम आती नहीं है आम्रपाली में, मलिका में आती है, फ्रूट बोरर अटैक होता है, तो उसका वीडियो मैंने अलग से बना रखा है। अभी आपने फ्रूट बोरर अटैक कैसे चेक करना है, कैसे अपने फल को बचाना है फ्रूट बोरर अटैक से मलिका के ऊपर। आम्रपाली पे कोई फ्रूट बोरर अटैक नहीं होता, बहुत बढ़िया फल है इसका, इसको कवर भी नहीं करना पड़ता। ऑलराइट दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।